हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Eklavya Astrology में। और दोस्तों आज हम बात करेंगे 11th house के ऊपर या 11th Lord के ऊपर। हालांकि 11वें भाव के ऊपर मैंने पहले भी बताया था कि कैसे लाभ से लोभ की तरफ हमें लेके जाता है। देखिए, काम त्रिकोण का एक भाव है ये, 3 7 11 भावों में से हाईएस्ट डिज़ायर, हाईएस्ट काम त्रिकोण 11वां भाव होता है। उसके अलावा इनको उपचय भाव या उपाच्य भावों में से भी एक भाव माना जाता है, जिनको हम कहते हैं इंक्रीज होना, ग्रो करना। तो जब काम, काम त्रिकोण का मतलब मैंने पहले भी समझाया था कि काम का मतलब होता है डिजायर, काम डजेंट मीन वासना, काम का मतलब वासना नहीं होता है कि किसी प्रकार की नेगेटिव वासना है, वो अलग, अलग मैटर है, वो एक अलग इसका एक हिस्सा है। बट काम का मतलब होता है एम्बिशंस एंड डिजायर्स। इसीलिए 11वां भाव इनोवेशन, रिसर्च, क्योंकि अष्टम से चौथा पड़ता है ये, ठीक है। सो अष्टम से चौथा जब पड़ता है ये, तो कोई भी भाव, किसी भी भाव से चतुर्थ भाव, उसका मैनिफेस्टेशन, हायर मैनिफेस्टेशन होता है बेसिकली। तो इसलिए 11वां भाव में अगर आत्मकारक है, हाईएस्ट डिग्री है, तो आप जीवन भर रिसर्च, खोजी प्रवृत्ति के रहेंगे, ज्योतिष में इन्वॉल्व हो जाएंगे, कुछ इनोवेटिव करने वाले व्यक्ति होंगे। तो 11वां भाव अगर आप देखेंगे, काम त्रिकोण और उपचय भाव में से एक होने की वजह से ये हाईएस्ट डिजायर और एम्बिशन और ऑब्सेशन को भी दिखाता है। सिर्फ 11वां भाव लाभ का नहीं है, इच्छाओं का है, लाभ का नहीं है। और कि हाँ सिर्फ पैसे का, वो ठीक है, आपको ये मटेरियलिस्टिक चीज़ें दे सकता है ये भाव, लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि ये छठे भाव से छठा है, छठे भाव से छठा है और बारहवें से बारहवां है। तो जब ये ग्रो करता है, जैसे जैसे आपके पास पैसा आएगा, आपके ऊपर कर्जा और रोग ये भी बढ़ेगा और आपके परिवार के अंदर कुछ ना कुछ चीज़ें इनहेरिटेड डिजीज़ या कुछ इस तरीके की होने की संभावनाएं हैं। इसीलिए जितने भी लोग, आप सोचते होंगे कि बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, बड़े-बड़े, इतने इतने बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, उनके पास दुनिया भर का पैसा रहता है, लेकिन एकदम से वो बैंकरप्ट हो जाते हैं, लोन हो जाता है उनके ऊपर, क्योंकि ये ऐसा भाव है, ग्रोइंग हाउस है, पैसा बढ़ेगा लेकिन कर्जा भी बढ़ा दे, बढ़ा सकता है। तो आप ये ध्यान रखें कि सबसे बड़ा मैलेफिक 11वें भाव का स्वामी होता है, सबसे ज़्यादा मैलेफिक जन्म कुंडली के अंदर 11वें भाव का स्वामी होता है। इसी वजह से ये अंदर, आपके अंदर रोग, द्वेष, ईर्ष्या की भावना भर देता है। मैंने कहा मटेरियलिस्टिक चीज़ों के लिए अच्छा है, नो डाउट, इसमें कोई संदेह नहीं है। और 11वें भाव में जो प्लैनेट दे बैठता है, उससे रिलेटेड चीज़ों के प्रति आपको ऑब्सेशन या एक बहुत डिज़ायर आपको दे सकता है, और उसके लिए अगर ये मैलेफिक होता है, इसीलिए डेबिलिटेड प्लैनेट यानी नीच का प्लैनेट 11वें भाव में, उच्च का कोई प्लैनेट 11वें भाव में राहु के प्रभाव में हो तो धन देने वाला हो जाता है। एक्सट्रीम एम्बिशंस और लाभ और उसके लिए पूरा करने के लिए आप किसी भी हद तक भी जा सकते हैं। 11वें भाव में जैसे बुध बैठता है तो आप देखिए फ्रेंड्स के प्रति, लर्निंग के प्रति ऑब्सेसिव रहेंगे वो लोग, अपने फ्रेंड्स को लेकर के भी, या फ्रेंड ऐसे होंगे जो बहुत पैसे वाले होंगे, ठीक है। और ऐसे लोगों को अपने मित्रों से ही चीटिंग और धोखा होने की संभावना रहती है। ऐसे लोग जिनका बुध ग्यारहवें भाव में होता है, अपने कम्युनिकेशन से, दूसरों के कॉन्फ्लिक्ट से कहीं ना कहीं अर्निंग देता है आपको। ऐसे लोग हमेशा होल लाइफ लर्नर होते हैं, इनके अंदर क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा होती है, लर्निंग एबिलिटी या लर्निंग की एक, एक बहुत हमेशा डिज़ायर रहेगी। लेकिन मरकरी खुद छठे भाव का स्वामी है, तो मरकरी जहाँ पे दूसरों को दुख पीड़ा पहुँचेगी वहाँ से मरकरी आपको लाभ ज़रूर देगा। जैसे डॉक्टर्स होते हैं, लॉयर्स होते हैं, जितने कॉन्फ्लिक्ट होंगे उतना उनको फ़ायदा है। तो मरकरी ग्यारहवें भाव में ठीक है, आपको अपनी कम्युनिकेशन से, मार्केटिंग से, अपने फ्रेंड से लाभ देगा, लेकिन साथ ही साथ ऑब्सेशन भी दे सकता है और दूसरों के दुख से आपको फ़ायदा होगा। ऐसे प्रोफेशन में आप जा सकते हैं। बृहस्पति ग्यारहवें भाव में होता है तो व्यक्ति को गुरु के प्रति, ज्ञान के प्रति एक ऑब्सेशन रहेगा रहेगा कि मुझे बहुत ज़्यादा ज्ञान प्राप्त करना है, है ना। हम ये कहते हैं कि वो मल्टीपल गुरुओं के पास जाकर के चीज़ें सीखता है। तो कई बार जुपिटर ग्यारहवें भाव वाला, लेकिन जो प्लैनेट ग्यारहवें भाव में बैठता है वो कई बार आपको दिक्कत भी वहीं से देता है, चीटिंग कर लेगा गुरु के साथ या गुरु से धोखा हो सकता है। तो बृहस्पति क्योंकि ग्यारहवें भाव में है, एक्सपेंशन करता है, तो बृहस्पति ग्यारहवें भाव में आपको धन और दूसरी चीज़ें सक्सेस आपको ज़रूर देता है, लेकिन स्टमक लीवर से रिलेटेड इश्यूज भी आपको दे सकता है। अब हम बात करें कि राहु ग्यारहवें भाव में अच्छा होता है, क्योंकि आपको पता है कि उपचय भाव में तीन छः दस ग्यारह में राहु अच्छा फल देने वाला कहा गया है, और राहु ग्यारहवें में, राहु अपने आप में ऑब्सेशन एंड डिजायर्स है, तो इसीलिए राहु ग्यारहवें भाव में हो और ग्यारहवें भाव का स्वामी बहुत अच्छी स्थिति में हो तो ये अव्वल दर्जे का एक धनयोग या राजयोग बन जाता है। अभी मैं आपको बेसिक जो इसका पर्पस है वीडियो का वो 11th Lord को एक्सप्लेन करना है। ग्यारहवें भाव के ऊपर एक थोड़ा सा व्याख्यान मैं दे रहा हूँ। जैसे वीनस ग्यारहवें भाव में बैठता है तो शुक्र से जुड़ी हुई समस्याएं आ सकती हैं आपके जीवन में, उनसे रिलेटेड डिजीज़ आपको हो सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ आपको महिलाओं से फ़ायदा और महिलाओं से धोखा भी हो दे सकता है, क्योंकि शुक्र आपका ग्यारहवें भाव में है। पत्नी के आने के बाद वैवाहिक जीवन स्टार्ट होने के बाद कहीं ना कहीं धन की प्राप्ति होती है व्यक्ति को, और आपका एक, एक डिज़ायर व्हीकल को लेकर के, पत्नी को लेकर के, रिलेशनशिप को लेकर के, फीमेल को लेकर के हो सकता है, जो कि आपको बहुत नेगेटिव वे में हार्म कर सकता है। सूर्य ग्यारहवें भाव में बहुत अच्छा फल देने वाला कहा गया है। ऐसे व्यक्ति को नेम फेम मिलता है, पिता को लाभ, लेकिन पिता कहीं ना कहीं रोग ऋण शत्रुओं में उलझे रहेंगे और पिता के प्रति ऑब्सेशन, पावर का ऑब्सेशन लोगों को मिलता है, रहता है, और अगर डेबिलिटेड हो तो और भी अच्छा होता है सूर्य ग्यारहवें भाव में।
चंद्रमा है तो माता से कष्ट मिलता है, माता के लिए कष्टकारी हो जा कष्टकारी हो जाता है चंद्रमा ग्यारहवें भाव में, मानसिक रूप से आपको तनाव देता है और माता से लाभ होता है। मून से जुड़ी चीज़ें जैसे पानी हो गया, लिक्विड हो गया, ट्रैवल हो गया, फूड हो गया, उनसे आपको इनकम लाभ दे सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको मदर से सेपरेशन दे सकता है। अब बात करते हैं हम कि बेसिकली कि ग्यारहवें भाव का स्वामी सभी भाव में क्या रिजल्ट देता है, जो कि बेसिक पर्पस है वीडियो का। जो लोग डिटेल में देखना चाहते हैं कि ग्यारहवें भाव में बैठे हुए प्लैनेट कैसे रिजल्ट देते हैं, तो आप क्या करिए, आप दूसरा मेरा वीडियो है उसको आप देख सकते हैं, उसके उस उसमें मैंने डिटेल में चर्चा की है। मंगल ग्यारहवें भाव में आपके छोटे भाई से ही आपको दुख देगा, लोन देगा। हालांकि आपको प्रॉपर्टी, ज़मीन, बिल्डिंग, इनसे फ़ायदा दे सकता है और ऑब्सेशन भी हो सकता है, आपको डिज़ायर भी हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉपर्टी के लिए, लेकिन कहीं ना कहीं ये आपको लोन, बड़ा लोन, कर्जा और ब्लड से रिलेटेड डिसऑर्डर भी देगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ग्यारहवें भाव का स्वामी अगर लगन में हो या लगन का स्वामी ग्यारहवें भाव में हो, आप देखिए कि ऐसे लोग बहुत डिज़ायर होते हैं, बहुत एम्बिशियस होते हैं, महत्वाकांक्षी हो जाते हैं। हालांकि लगन लॉर्ड जब ग्यारहवें में जाता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ऐसे लोग अपने शत्रुओं को एक तो अपने कंपटीटर्स को एकदम दबा दबा देते हैं, है ना, और अपनी फिजिकल बॉडी से लाभ प्राप्त करते हैं, अपनी पर्सनालिटी की वजह से एक प्रभाव छोड़ते हैं और थोड़े से ऑब्सेसिव होते हैं अपनी पर्सनालिटी को लेकर के, अपनी आदतों को लेकर के, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। और इनका एक इनका जो पूरा लाइफ रहेगा वो रहेगा कि मुझे अपनी डिज़ायर और एम्बिशंस, मटेरियलिस्टिक डिज़ायर्स को बहुत ज़्यादा पूरा करना है। ये लगन लॉर्ड जब ग्यारहवें में जाता है, क्योंकि लगन लॉर्ड स्ट्रांग हो गया, अब ग्यारहवें भाव का स्वामी लगन में गया, तो यहाँ पे जो फाइनल चीज़ कही जाएगी वो लगन लॉर्ड कितना स्ट्रांग है उस पर निर्भर करेगा। अगर ग्यारहवें भाव का स्वामी लगन में है, देखिए इन लोगों को पैसा कैसे बनाना है, मल्टीप्लाई कैसे करना है, धनी होते हैं और इनके बड़े बड़े नेटवर्क्स बनते हैं। लेकिन अगर आपका लग्नेश अच्छी स्थिति में नहीं हुआ तो ये आपके अंदर आ, रोग, ऋण, शत्रु, कई प्रकार के दोष, ईर्ष्या से आपको भर देगा। पैसा भले ही दे देगा आपको। लगन लॉर्ड वीक हुआ तो आप अपनी पर्सनैलिटी, अपने आ, उसको लेकर के कई बार आ, इमेज को लेकर के बहुत ज़्यादा ऑब्सेसिव हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर लगन लॉर्ड अच्छा नहीं है तो ये कहीं ना कहीं डिजीज़ भी आपको दे सकता है, आपकी हेल्थ को इफेक्ट करता है, आपकी पर्सनैलिटी को इफेक्ट करता है, क्योंकि 11th Lord लगन में बैठा हुआ है आपके। 11th Lord एक ग्यारहवें भाव का स्वामी बहुत पापी ग्रह माना जाता है, मैलेफिक होता है, क्योंकि छठे से छठा और बारहवें से बारहवां है, तो अपने साथ कुछ ना कुछ दिक्कत और एफ्लिक्शन लेकर के चलता है। ग्यारहवें भाव का स्वामी जब द्वितीय भाव में बैठता है, सेकंड हाउस में होता है, तो आप इसको ऐसे समझें कि एक धन योग बन गया, लेकिन कहीं ना कहीं परिवार से दूरी और फाइनेंशियली बहुत अच्छा रहता है। धन योग बन गया, ग्यारहवें भाव का स्वामी द्वितीय भाव में गया, व्यक्ति खाने पीने को लेकर के, धन को लेकर के उसके अंदर एक डिज़ायर्स बहुत ज़्यादा होंगी और परिवार से दूर करता है और कहीं ना कहीं टीथ से रिलेटेड इशू, माउथ से रिलेटेड इश्यूज आपको आ सकते हैं। ठीक है, गेन देगा नो डाउट, धन देगा आपका, धन को मल्टीप्लाई करेगा। ठीक है, 11th Lord अगर तीसरे भाव में बैठता है, ग्यारहवें भाव का स्वामी जब तीसरे भाव में होता है तो गेन प्राप्त करेंगे आप किससे? कम्युनिकेशन से, मार्केटिंग से, शॉर्ट ट्रैवल से। लेकिन ये छोटे भाई बहनों के लिए कहीं ना कहीं, छोटे भाई बहनों को भी धन देता है लेकिन उनसे आपको एक दूरी ज़रूर देगा। और ये बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होते हैं और ऐसे लोग अपना कार्य कर ज़्यादा करते हैं, बिजनेस करते हैं। It is a one of the good combination जो बहुत बड़े एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, eleventh lord in the third house, क्योंकि एक काम त्रिकोण भाव का स्वामी दूसरे काम त्रिकोण में बैठा तो बहुत ज़्यादा एम्बिशियस डिज़ायर्स बनाता है। लेकिन कई बार हाईली सेक्सुअल डिज़ायर या ओरिएंटेशन होने की वजह से आपको दिक्कतें भी दे सकता है। ठीक है, यहाँ अब आप अपनी स्किल से देखिए, एक उपचय भाव का स्वामी अगर दूसरे उपचय भाव में बैठ जाता है तो बहुत अच्छा होता है। सेवेंथ लॉर्ड थर्ड में, सेवेंथ लॉर्ड 11th house में बहुत अच्छा होता है मटेरियलिस्टिकली। तो ग्यारहवें भाव का स्वामी जब तीसरे भाव में बैठता है तो यह बहुत एम्बिशियस बनाता है, एंटरप्रेन्योर बनाता है आपको, कम्युनिकेशन स्किल, मार्केटिंग से लाभ प्राप्त करने वाला बना देता है अगर ग्यारहवें भाव का स्वामी तीसरे भाव में बैठा। लेकिन साथ ही साथ ये कहीं ना कहीं आपके छोटे भाई बहनों से आपके रिश्तों को गड़बड़ करता है और कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्ट ज़रूर देगा, उनकी वजह से लॉसेज, उनकी वजह से कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं। ग्यारहवें भाव का स्वामी जब चौथे भाव में बैठता है तो आपको ज़मीन से, प्रॉपर्टी से, मदर से फ़ायदा देता है, लेकिन कहीं ना कहीं मदर की पर्सनल लाइफ, मैरिड लाइफ या उनकी स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां आपको कहीं ना कहीं एक चिंता का कारण बन सकती है, क्योंकि ग्यारहवें भाव का स्वामी चौथे भाव में है, ऑब्सेशन देगा मदर के प्रति और खर्चे देगा, कॉन्फ्लिक्ट देगा, ज़मीन का कॉन्फ्लिक्ट देगा, लेकिन प्रॉपर्टी देगा, गाड़ी देगा, व्हीकल देगा, वो सब चीज़ें भी देगा। मैं बार बार कह रहा हूँ कि eleventh lord is a high rated malefic, जहाँ पर बैठेगा उसकी लिविंग सिग्निफिकेशन में दिक्कतें ज़रूर देगा आपको। हाँ, आप वहाँ से धन प्राप्त कर सकते हैं, नो डाउट, रेंटल इनकम हो सकता है आपको, आर्किटेक्चर में जा सकते हैं, डिज़ाइनिंग में जा सकते हैं, इंटीरियर डिज़ाइनिंग में जा सकते हैं, व्हीकल से, प्रॉपर्टी से, ये इन सबसे आपको लाभ मिलेगा नो डाउट। जैसे मकर लगन में अगर 11th Lord का स्वामी चौथे भाव में बैठा हो, बहुत अच्छा है, फायर साइन में है, प्रॉपर्टी देगा, बड़ी प्रॉपर्टी देगा आपको, घर देगा, अच्छा गाड़ी देगा, लेकिन कहीं ना कहीं माता की लाइफ को कहीं ना कहीं वो आपकी मदर की लाइफ को प्रॉब्लम में ज़रूर डालेगा, या उनके साथ रिलेशनशिप को, या उनसे दूर ज़रूर करेगा आपको। 11th Lord जब फिफ्थ हाउस में होता है तो आप ये एक फर्स्ट रेटेड धनयोग बोलते हैं हम इसको, स्पेकुलेशन से व्यक्ति कमाता है, एजुकेशन से कमाता है, चाइल्ड बर्थ होने के बाद कमाता है, लेकिन कहीं ना कहीं मिसकैरेजेस या आ, बच्चों के अंदर कई बार आनुवंशिक इनहेरिटेड दोष आने की वजह से उनकी लाइफ को प्रॉब्लम देता है। 11th Lord फिफ्थ हाउस में अच्छा होता है in terms of materialistic things, but कहीं ना कहीं आपके बच्चों को दिक्कत देगा। आप बच्चे पैदा होने के बाद आपका धन बढ़ेगा, फाइनेंसेस बढ़ेंगे, नेटवर्क बढ़ेगा, लग्जरी देखेंगे, बहुत सारी चीज़ें होंगी, है ना। 11th Lord in the fifth house, the native will be a scholar. आपके एजुकेशन में ब्रेक लग सकता है और आप अपने किसी एजुकेशन या ऐसी स्किल की वजह से बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त करेंगे जो आपने खाली समय में की हो या ऐसे ही एक पार्ट टाइम पढ़ाई की हो। स्टमक रिलेटेड इश्यूज यहाँ पे आपको हो सकते हैं, हार्ट से रिलेटेड इश्यूज भी आपको हो सकते हैं। 11th Lord in the sixth house, ये 11th Lord in the sixth house आपको शत्रुओं से या दूसरों के डिजीज से, कॉन्फ्लिक्ट से लाभ देता है दूसरों के। तो इसलिए ये उन लोगों के चार्ट में पाया जाता है जो ऑडिटर होते हैं, सीए होते हैं, एस्ट्रोलॉजर्स होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं और आ, मैंने कहा लॉयर्स होते हैं, है ना। क्योंकि दूसरों को जितने ज़्यादा डिजीज़ और कॉन्फ्लिक्ट होंगे उतना ज़्यादा आपको फ़ायदा है, लेकिन ये कहीं ना कहीं आपके लिए भी प्रॉब्लमेटिक हो जाता है और ये आपको बड़ा लोन देता है। डिजीज़ देगा तो लंबा डिजीज़ देगा, ठीक है, लोन भी देगा तो लोन बढ़ता रहेगा आपका, क्योंकि उसके अंदर एक्सपेंशन की पावर होती है। 11th Lord जहाँ पर जाता है वो एक्सपेंशन देता है, ठीक है। 11th Lord in the seventh house, आप आपकी शादी के बाद आ, धन बढ़ेगा, पत्नी काफ़ी वेल्दी हो सकती हैं, आपके लिए लकी होंगी। ऑब्सेशन देता है ऑपोजिट सेक्स की तरफ, फीमेल की तरफ अट्रैक्शन देता है। बिजनेस में एंटरप्रेन्योरशिप के लिए बहुत अच्छा होता है 11th Lord in the seventh house, क्योंकि ऐसे लोग बड़े एम्बिशियस हो जाते हैं। और एक्सपेंशन देगा सेवेंथ हाउस का, यानी कि आपकी पत्नी आपकी लाइफ में एक्सपेंशन का कारण बनेगी, चाहे वो मटेरियलिस्टिकली हो, लेकिन ये कहीं ना कहीं पत्नी की को हेल्थ इश्यूज भी देगा, ठीक है। 11th Lord in the eighth house, आप ऑकल्ट से, ज्योतिष से, इनहेरिटेंस से लाभ प्राप्त करेंगे, लेकिन इनहेरिटेड डिजीज़ देता है, आ, आपके इन लॉज को भी डिजीज़ देगा कुछ ना कुछ, आ, जो कि प्रॉब्लमेटिक होते होंगे, लॉन्ग टर्म होंगे, और सडन गेन्स देगा आपको। और आप बहुत ज़्यादा इनोवेटिव होंगे, रिसर्च माइंडेड होंगे बहुत ज़्यादा, है ना। आप कुछ बहुत अच्छा डिस्कवरी, इन्वेंशंस कुछ कर सकते हैं 11th Lord जब अष्टम भाव में होता है, क्योंकि 11th Lord जहाँ पर जाता है वहाँ एक्सपेंशन करता है, ग्रो करता है चीज़ों को। अगर ये मैलेफिक इन्फ्लुएंस में होते हैं तो बहुत लॉन्ग टर्म सडनली जो डिजीज़ हो जाते हैं और एक क्रोनिक हो जाते हैं, वो 11th Lord in the eighth house होता है। 11th Lord जब नवम नाइन्थ हाउस में बैठा तो धर्म के प्रति, गुरुओं के प्रति ऑब्सेशन देता है, पिता के प्रति ऑब्सेशन देता है, पिता का एक्सपेंशन करता है। नेटिव को बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी होती है अपने रिलीजन, वेदांत, फिलोसफी, इन इन सब की तरफ, लेकिन कहीं ना कहीं पिता को आ, दिक्कत देगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी देगा और आपको पिता से दूर कर सकता है। आप हो सकता है जल्दी कमाना स्टार्ट कर दें, धन योग बनता है, बहुत अच्छा धन योग बनता है, ठीक है। 11th Lord जब नाइन्थ हाउस में होता है, आप धन के मामले में बहुत भाग्यशाली होते हैं, तो ये एक धन योग बन जाता है अपने आप में, है ना, क्योंकि नवम भाव भाग्य का होता है, अपने भाग्य में आप ये सारी चीज़ें लेकर के आए हैं।
तो 11th Lord जब 10th house में होता है तो कई बार ऐसे पाया गया कि ऐसे नेटिव जिनको अपने जल्दी एज में वो कमाना स्टार्ट करें या जितना वो काम करते हैं उतना लाभ प्राप्त ना होना, अगर आपका 10th Lord अच्छी स्थिति में नहीं है। अगर आपका मान लीजिए 11th Lord 10th house में है, 11th Lord अगर आपके दशम भाव में बैठा हुआ है और 10th Lord कहीं सेकेंड हाउस में, लगन में राजयोग बना करके बैठा हुआ है, तो ऐसा होगा कि आप दूसरे लोगों को भी रोजगार देंगे और खुद भी आप एक किसी अच्छी पोजीशन पे होंगे और कम कार्य से, कम मेहनत से अधिक लाभ प्राप्त करने वाले होंगे, राजयोग बन जाता है। लेकिन अगर 11th Lord 10th में बैठा और 10th Lord अफ्लिक्टेड है, 10th Lord वीक है, तो ये ऐसा होगा कि आप काम बहुत ज़्यादा करते हैं लेकिन आपको लाभ कम, बहुत कम प्राप्त होगा और आपको फिर ऑब्सेशन होगा स्टेटस का, पावर का, नेम फेम चाहिए आपको। एक समय बाद आप कार्य पैसे के लिए नहीं बल्कि नेम फेम के लिए करेंगे, स्टेटस के लिए करेंगे कि मुझे स्टेटस चाहिए, ठीक है ना। 11th Lord 9th में हो तो लॉन्ग ट्रैवल से धन प्राप्ति या ट्रैवलिंग के कार्य से प्राप्ति या ऐसा देखा गया है। 11th Lord 9th house में हो, गुरु से कोई चीटिंग या गुरुओं से चीटिंग करना ये भी आपके साथ हो सकता है। कई बार 11th Lord जब 10th house में होता है तो कॉन्स्पिरेसी के शिकार होते हैं लोग अपने वर्क प्लेस पे, है ना, बैकबाइटिंग के शिकार होते हैं। 11th Lord 11th house में बैठा तो आप देखेंगे कि सूर्य और चंद्रमा को छोड़ करके बाकी सारे ग्रह किसी न किसी दूसरे भाव के भी स्वामी होंगे। तो ये अगर अच्छी स्थिति में होंगे तो बहुत अच्छा धनयोग बना देते हैं, सोशल नेटवर्क बना देते हैं, एम्बिशियस बनाते हैं आपको और धन का एक्सपेंशन होता है। आप समय के साथ आप अपने धन और अपने स्टेटस को आगे बढ़ाते हैं क्योंकि 11th Lord 11th house में बैठा हुआ है, तो ये अपने आप में एक अच्छी स्थिति है, स्ट्रांग बैठा हुआ है। इसके अलावा 11th Lord जब 12th house में जाता है तो अपने से द्वितीय में चला जाता है, खर्चा बढ़ाएगा आपका, अननेसेसरी एक्सपेंडिचर दूसरों को देना और लोन की समस्या आपके साथ होती है, लेकिन लोन, लोन जो है रीपेमेंट होता रहेगा और लेविश लाइफस्टाइल देता है, एक्सपेंडिचर ज़्यादा देता है, फॉरेन से इनकम देता है, है ना। 11th Lord in the second house, twelfth house, आप कहीं ना कहीं खर्चे से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे और नींद का समस्या भी आपको देता है, या नींद के बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं कई बार 11th Lord जब 12th house में बैठा, क्योंकि 11th Lord जहाँ पर जाएगा वहाँ कुछ ना कुछ अपना मैलेफिक इन्फ्लुएंस जाता है और साथ ही साथ तो एक्सपेंशन भी करता है, वहाँ का बढ़ा देता है, क्योंकि वो एक तो काम त्रिकोण हाईएस्ट डिज़ायर ऑब्सेशन है और एक्सपेंशन है बेसिकली, क्योंकि 3 6 10 11 उपचय भाव का स्वामी है। तो 11th Lord 12th house में ये सारी चीज़ें आपके साथ यहाँ पर हो सकती हैं। आप एक्सेसिवली डोनेट करने वाले हो सकते हैं, चैरिटी करने वाले हो सकते हैं, ठीक है। सो इस प्रकार से 11th Lord को आप देख सकते हैं। ये एक छोटा सा वीडियो था जो जनरल चीज़ों को लेकर के मैंने बनाया। I hope आप इसको एंजॉय करेंगे। लेता हूँ अलविदा।